दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों आज पूरे एक महीने बाद वीडियो बनाने जा रहा हूं। आप लोगों को TELEGRAM CHANNEL पर मैंने बताया था कि मैं टूर पर जा रहा हूं, हॉलीडे टूर पर, और इस दौरान मैं अंडमान गया था। अंडमान में बहुत मस्ती की, बहुत मज़ा आया, सारी वाटर एक्टिविटीज़ की और अब माइंड एकदम फ्रेश। और लौटने के बाद आप लोगों को मैंने वीडियो भी डाले, दो शॉर्ट वीडियो। लौटने के बाद जो खर्चा किया था वो भी कुछ हद तक कवर हो गया है। एक लाख रुपया एक दिन प्रॉफिट हुआ, दूसरे दिन पैंतीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ। तो दोस्तों मार्केट में एक बार आपने अगर सीख लिया है तो फिर आपको दिक्कत नहीं होती। आप एक महीने बाद ट्रेड करें, एक साल बाद ट्रेड करें या दस साल बाद ट्रेड करें, मार्केट में इम्पॉर्टेंट होता है कि आप कैसे ट्रेड लेते हैं। चलिए अब मंडे को मार्केट ओपन होगा, आज सैटरडे है। मार्केट में क्या हो सकता है, किस प्रकार हो सकता है, आपको बताते हैं। चलिए चलते हैं सबसे पहले nifty के चार्ट पर। दोस्तों आप देख रहे हैं कि nifty अपना ऑल टाइम हाई बना चुका है। कल बार बार nifty अपने पिछले हाई को ब्रेक करके लगातार हाई की तरफ जा रहा है। दोस्तों इलेक्शन का दौर चल रहा है और इलेक्शन का रिजल्ट चार जून को आएगा, एक जून को एग्जिट पोल आएंगे। इस समय आप अगर देखेंगे तो विक्स भी हाई चल रहा है। तो इसके लिए मैं वीडियो बनाने की <clears throat> कोशिश करूंगा कि इलेक्शन के दौरान क्या स्ट्रेटजी हमारी होना चाहिए, क्योंकि प्रीमियम बढ़े हुए हैं। आपको पता है कि मैं ऑप्शन सेल करता हूं जनरली, लेकिन ऑप्शन बाइंग मैंने पिछले दो दिन से स्टार्ट किया है और कोशिश कर रहा हूं कि ऑप्शन बाइंग भी करूं। तो लेकिन अभी प्रीमियम इतने हाई हैं, विक्स भी ट्वेंटी के ऊपर चल रहा है, तो ऑप्शन सेलिंग में हमको ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। तो क्या इलेक्शन को देखते हुए, इलेक्शन को रिजल्ट को देखते हुए हम लोगों को क्या करना चाहिए, ये मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। अभी मैं मंडे के लिए बात कर रहा हूं क्योंकि इस वीक के बाद जो अगला वीक आएगा, यानी अगला वीक में पाँच जून को bank nifty की एक्सपायरी होगी, चार जून को रिजल्ट्स आएंगे, तो मार्केट किस तरह से मूव करेगा, हम लोगों को क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, इसके बारे में आपको अगले वीडियो में बताऊंगा।
अभी मैं बात करता हूँ, मैं देखिए हमेशा लेवल टू लेवल चलता हूँ और आप लोगों को LEVELS मैं बना के देता हूँ। अभी मैंने केवल ये वाला, अगर आप गौर करें तो मैंने केवल अभी ये वाला लेवल ड्रॉ किया है। ये जो लेवल है इसको मैंने अभी ड्रॉ किया है। इसके पहले का ये लेवल, ये लेवल, ये लेवल, ये लेवल, ये लेवल और ये वाला लेवल, अगर आप मेरे पिछले एक महीने पहले के वीडियो देखेंगे तो सारे वीडियो में आपको ये लेवल देखने को मिलेंगे। इन लेवल को आप वेरीफाई कर सकते हो। कैसे, आपको मैं इधर खिसका देता हूँ। यहाँ पर आप जो लाइंस बनी हुई हैं इनसे आप वेरीफाई कर सकते हो कि ये लेवल जो है मेरे पिछले LEVELS हैं जो मैंने बना के दिए थे। और आप देखिए मार्केट में भले ना रहा मार्केट में, लेकिन मेरे पास लगातार लोगों के मैसेजेस आते रहे कि सर जो आपने लेवल एक महीने में बना के दिए थे एक महीने पहले, वो लेवल अभी भी वर्क करते हैं। तो दोस्तों लेवल तो वर्क करेगा ही करेगा। क्यों वर्क करेगा? क्योंकि लेवल से ही मार्केट एक लेवल से दूसरे लेवल तक जाता है। तो आप देखिए यहाँ पर मार्केट था 16 या 17 तारीख के बीच में मार्केट यहाँ था। यहाँ से मार्केट क्या किया, इस लेवल तक गया, इस लेवल से अगेन इस लेवल पर आया, यहाँ से हल्का सा रिजेक्शन आया, उसके बाद मार्केट यहाँ पर फ्लैट रहा। फ्लैट रहने के बाद फिर इस लेवल से मार्केट अगेन इस लेवल तक गया, यहाँ पर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई, अगले दिन मार्केट फ्लैट रहा और फ्लैट रहने के बाद नेक्स्ट डे 23 तारीख को मार्केट इस लेवल से इस लेवल तक गया और उसके बाद मार्केट इस लेवल तक गया। अब 24 तारीख है, मार्केट अगेन फ्लैट रहा और अब इसके बाद के ऊपर के लेवल हमारे पास मौजूद नहीं है क्योंकि मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर चल रहा है। तो हमको क्या करना चाहिए? देखिए बहुत सारे लोगों का ये सोचना होता है कि मार्केट जब up and up and up जाता है तो बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मार्केट इतना हाई चला गया और कितना जाएगा, इतना हाई चला गया और कितना जाएगा, और अंत में लोग क्या करते हैं कि मार्केट में अपने आप डिसाइड करने लगते हैं कि मार्केट अब तो नीचे आएगा, और मार्केट लगातार 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, एक हफ्ते तक ऊपर चलता चला जाता है और वो अपनी पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन को ऐड करते चले जाते हैं। उसमें उनको लगातार लॉस होता है और एक समय ऐसा आता है कि उनकी पूंजी खत्म हो जाती है। दोस्तों आपको मार्केट से लड़ना नहीं है, मार्केट के साथ चलना है, तभी आप प्रॉफिट बना पाएंगे। तो मार्केट अभी क्या बता रहा है, अभी मार्केट सिर्फ ये बता रहा है आपको कुछ नहीं करना है, अपने दिमाग में एक गांठ बांध लीजिए, हमें लेवल टू लेवल चलना है। मार्केट जब तक इस लेवल के ऊपर है हम क्या करेंगे, सिर्फ बाई की पोजीशन ढूंढेंगे, सेल की पोजीशन नहीं ढूंढेंगे। मार्केट जब अपने पिछले लेवल को ब्रेक करके नीचे की तरफ चलता है तभी हम मार्केट में सेल की साइड की कोई गुंजाइश होगी तो उसको ढूंढेंगे। अभी मार्केट में पॉजिटिव मूव है, पॉजिटिव मूव जब तक चलेगा हम पॉजिटिव डायरेक्शन में ट्रेड करके उसको कवर करेंगे। तो आपको करना क्या है, 22,952 का ये जो लेवल है, ये वाला लेवल, इस लेवल में, इस लेवल को आप अपने चार्ट पर मार्क कर सकते हैं। जब तक मार्केट इसके ऊपर रहता है तो हम लोग केवल ऊपर के लिए बाइंग की पोजीशन ढूंढेंगे, यानी मार्केट के ऊपर की तरफ ट्रेड करने के लिए पोजीशन ढूंढेंगे कि किस पॉइंट पर हमको कहाँ पर इसको बाई किया जा सकता है। मार्केट जब इस पॉइंट के नीचे चलना शुरू करेगा तो हम इस लेवल के लिए टारगेट के लिए सोचेंगे, इसके बाद इस लेवल के लिए सोचेंगे। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि लेवल टू लेवल ट्रेड करना है। हो सकता है कि मार्केट मंडे को थोड़ा सा गैप डाउन खुले, गैप डाउन खुलने के बाद मार्केट अगर ऊपर की तरफ निकलता है तो हम यहाँ पे अगेन क्या करेंगे, बाई की पोजीशन ले सकते हैं। मार्केट नीचे आएगा, यहाँ पर सपोर्ट लेगा तो हम बाइंग की पोजीशन ले सकते हैं। हम इसमें सेल साइड में बिल्कुल कब घुसेंगे, जब मार्केट ने देखिए यहाँ से यहाँ से मार्केट क्या हो रहा है, लगातार ऊपर जा रहा है, थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है फिर ऊपर जा रहा है, फिर थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है फिर ऊपर जा रहा है, फिर थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है फिर ऊपर जा रहा है। तो मार्केट कहाँ से लगभग बढ़ना शुरू किया, यहाँ से बढ़ना शुरू किया। जब तक मार्केट इस लेवल के नीचे नहीं आता है तब तक हम सेल की पोजीशन नहीं बनाएंगे। हर डिप पर बाई करने की कोशिश करेंगे, हर डिप पर बाई करने की कोशिश करेंगे, हर डिप पर बाई करने की कोशिश करेंगे। तो मार्केट में सेल 22,400 के नीचे ही सेल बनेगा, उसके पहले मार्केट में सेल नहीं है। जितनी बार मार्केट नीचे आएगा अगेन मार्केट ऊपर जाएगा और मार्केट का डायरेक्शन जो है वो डिसाइड होगा 4 जून के बाद। 4 जून के बाद मार्केट में एक डायरेक्शन डिसाइड होगा, उस डायरेक्शन में ट्रेड किया जा सकता है, वो 4 जून के बाद होगा। अभी तो हम क्या करेंगे, हर डिप पर बाई करने की कोशिश करेंगे, हर डिप पर बाई करने की कोशिश करेंगे, हर डिप पर बाई करने की कोशिश करेंगे। तो आपके लिए फिलहाल लेवल बाईस हज़ार नौ सौ बावन है, उसके बाद लेवल बाईस हज़ार सात सौ अस्सी के आसपास है। यहाँ से भी रिटर्न हो सकता है, यहाँ से भी रिटर्न हो सकता है, और मार्केट जब तक इसके ऊपर है तब तक हम केवल बाई साइड की पोजीशन को ध्यान में रखेंगे। चलिए, ये तो बात हो गई nifty की। अब बात कर लेते हैं bank nifty की। bank nifty में क्या हाल है, nifty तो लगातार हाई बना रहा है, लेकिन bank nifty अभी तक अपना पिछला हाई नहीं तोड़ पाया है लगातार। अब देखिए मार्केट में जो, जो मैंने लेवल दिया था, देखिए यहाँ से मार्केट इस लेवल को आया, इस लेवल से इस लेवल आया, इस लेवल से इस लेवल, इस लेवल से इस लेवल पर आके मार्केट खड़ा हुआ है। nifty लगातार हाई बना रहा है, लेकिन bank nifty ने अपना हाई पिछला ब्रेक नहीं किया है। तो bank nifty में अभी पोटेंशियल है और bank nifty रिजल्ट के बाद 52,000 लेवल को क्रॉस कर सकता है। मेरी बात को याद रखिएगा, अगर रिजल्ट्स पॉजिटिव आए तो 52,000 के लेवल को क्रॉस कर सकता है। तो इसकी क्या स्ट्रेटजी होगी वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। टेलीग्राम का लिंक भी वीडियो में दिया हुआ है, आप टेलीग्राम को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों bank nifty की बात कर ले, कर लेते हैं। bank nifty अभी 48,948 पर है। यहाँ से इसमें 600 पॉइंट ऊपर जाने की संभावना है मंडे वाले दिन, मंडे को 600 पॉइंट। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखिए, जैसे अगर मैंने आपसे बोला कि मंडे को मार्केट में इतना मूव आ सकता है, कई बार क्या होता है कि कोई दिन ऐसा होता है कि मार्केट रेंज बाउंड हो जाता है, तो रेंज बाउंड होने के बाद ये संभावना खत्म नहीं होती कि मार्केट में 600 पॉइंट का मूव बाकी है। रेंज बाउंड होने के बाद नेक्स्ट डे वो 600 पॉइंट जा सकता है। तो जरूरी नहीं है कि मैंने आपसे कहा मंडे को जाएगा तो 600 पॉइंट मंडे को ही चला जाएगा। मंडे को अगर रेंज में चला जाता है मार्केट तो ट्यूसडे को जा सकता है। तो आप लोगों को लेवल का ध्यान रखना है, इन LEVELS के बाद इस लेवल तक का आप वेट कर सकते हो। और पूरी पूरी उम्मीद है कि ये 49,000 को क्रॉस करके forty nine five thousand, forty nine thousand five hundred के आसपास आ सकता है। तो हमको मंडे के दिन क्या करना है, अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर निकलता है तो हम बाइंग साइड की पोजीशन बना सकते हैं। 49,500 हमारा अगला टारगेट हो सकता है और 49,500 के बाद 50,000, जो थोड़ा सा चूक गया था 59,000 पहुंचने में, ये मार्केट फिफ्टी, 50,000 तक पहुंच सकता है। तो यहाँ पर मार्केट ने एक हॉल्ट लिया था, यहाँ पर मार्केट ने हॉल्ट लिया था, यहाँ पर मार्केट ने हॉल्ट लिया था और मार्केट फिर देखिए इसी जगह पर आ गया। यहाँ से निकलेगा, जब यहाँ से निकला तो देखिए एक ही दिन में मार्केट इस लेवल को पहुंच गया था और उसी दिन मार्केट और ऊपर के लेवल तक पहुंच गया था। ये मार्केट में हिस्ट्री रिपीट होती है, तो हो सकता है कि मार्केट इस लेवल को टच करे और एक ही दिन में मार्केट फिर से 50,000 के लेवल तक पहुंच जाए। तो मार्केट में संभावनाएं बनी हुई हैं। अभी मैं आप लोगों को जैसा nifty में बताया कि यहाँ से मार्केट यहाँ जा सकता है, यहाँ से मार्केट अगेन ऊपर जा सकता है, यहाँ से मार्केट अगेन ऊपर जा सकता है। मार्केट में फॉल आना शुरू होगा 47,500 के नीचे। जब मार्केट 47,500 के नीचे ट्रेड करने लगेगा तो मार्केट में फिर एक प्रॉफिट बुकिंग या गिरावट का दौर आ सकता है। जब तक मार्केट 47,500 के ऊपर है तब तक मार्केट में डिप्स पर बाइंग की जा सकती है। दोस्तों, बहुत आसानी से मैंने आप लोगों को सारी स्थिति समझा दी है। आपको ये LEVELS अपने चार्ट पे मार्क करना चाहिए। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इन LEVELS को अपने चार्ट पे मार्क करिए, लेवल टू लेवल ट्रेड करिए, आपको अच्छा लगेगा और आपको सीखने को भी मिलेगा। तो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।